हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे। मैं kr saini kr education पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट और ग्रेड थर्ड की सैलरी के बारे में कि इस पोस्ट पे जो है सैलरी कितनी मिलती है। साथ ही दोस्तों, आप जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा, इस बार टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट सिग्नल की डायरेक्ट भर्ती आई थी लगभग 1100 पदों पे। तो मैं आपको उसी की टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट की salary slip, latest salary slip April 2024 की यहाँ पे दिखाने जा रहा हूँ, जिसमें कि DA जो है आपका 50% लगा हुआ है, यानी कि DA आपका 50% लग चुका है। अप्रैल की सैलरी में भी दे आपको मिल भी चुका है। तो ये चीज़ें इंप्लीमेंट हो चुकी है। 25% भत्तों में बढ़ोतरी भी होनी है, लेकिन अभी तक जो है इंप्लीमेंट नहीं हुई है, तो उससे जो है आपकी सैलरी और अच्छी खासी हाइक यहाँ पे हो जाएगी। तो ये जो सैलरी आपको अच्छी खासी यहाँ पे मिलती है टेक्नीशियन के अंदर। और टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड की अगर मैं बात करूँ तो लगभग आपके जो है इस बार काफ़ी बड़ी वैकेंसी आई है, लगभग 8000 पदों पे। तो वहाँ पे सभी की जो टेक्नीशियन के अंदर कई सारे पोस्टें आपको लगभग 18 टाइप की पोस्टें आप देखने को मिली इस बार। तो सभी 18 टाइप की पोस्टों का जो है सैलरी लगभग सेम ही रहती है, बस जो पाँच दस हज़ार का वेरिएशन रहता है। तो किसी में जो आपको यहाँ पे टीए वगैरह मिलता है जो, और किसी में नाइट ड्यूटी वगैरह मिलती है, किसी में इंसेंटिव वगैरह मिलता है। तो ऐसे में जो है थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पे वेरिएशन होता रहता है पाँच से सात हज़ार का। बाकी सबकी जो सैलरी है लगभग सेम सेम ही रहने वाली है, और कितनी रहेगी वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और सबसे पहले मैं आपको जो है यहाँ पे टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट की अप्रैल 2024 की सैलरी slip दिखा देता हूँ, जिसमें कि DA 50% लगा हुआ है और यही वैकेंसी आपके डायरेक्ट इस बार आई है टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट की। तो देखिए दोस्तों, स्क्रीन पे जो है आप टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट की सैलरी slip देख पा रहे होंगे, अप्रैल 2024 की है, एकदम latest सैलरी slip है। उत्तर पश्चिम railway में भाई कार्यरत है, बीकानेर डिवीजन में। इसके अंदर देखिए वही आपका सारा कुछ डिटेल रहेगी, नाम वगैरह है और पदनाम जो है सिग्नल मेंटेनेंस इनको ग्रेड फर्स्ट, ये देखिए यहाँ पे ग्रेड फर्स्ट है और S N T department है, सिग्नल टेलीकॉम और सिग्नल स्टाफ है, आधार नंबर, जन्म तिथि वगैरह यहाँ पे रहेगी। इसके आगे डेट ऑफ ज्वाइनिंग जो है इनकी 2018 की है और 2018 की आप डेट ऑफ ज्वाइनिंग है। और लगभग इनको जो यहाँ पे देख लीजिए आप, ये सबसे पहले यहाँ पे टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के अंदर लगे थे और फिर टेक्नीशियन ग्रेड सेकंड में इनका प्रमोशन हुआ और टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट में फिर इनका प्रमोशन हुआ, यानी दो प्रमोशन को मिल गए हैं। लेवल 3 में ये लगे थे टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड में, फिर इनको 4 मिला और अब जो है ये लेवल आपके 5 में है। यानी दो प्रमोशन देख लीजिए कितने साल में, 2018 की ज्वाइनिंग है और 2018 से आप 2024 यानी आपके 5 से 6 साल में इनके दो प्रमोशन हो गए। तो 5 से 6 साल के अंदर अंदर ये भाई जो है टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट के जो है ऊपर लग गया है, यानी एक इंक्रीमेंट उनको मिल भी चुका है। टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट जो होता है उसका बेसिक होता है 29,200 और उनका अभी जो बेसिक है 30,100 है। इनका मतलब एक साल पहले ही जो है टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट के ऊपर इनकी पोस्टिंग हो गई थी, यानी कि 4 साल के अंदर इनका जो दो प्रमोशन हो गए थे, हर 2 साल में आप मान सकते हो। तो टेक इससे एक बात क्लियर हो जाती है कि जो टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट में जो भाई लोग लग रहे हैं उनका हर 2 साल में यहाँ पे प्रमोशन होगा, यानी शुरू के प्रमोशन। ऐसा नहीं कि अब आप 30 साल सर्विस होगी तो आपके 15 प्रमोशन यहाँ पे हो जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। जैसे कि अब ये यहाँ पे 2800 ग्रेड में आ गए भाई लोग लेवल 5 में, तो लेवल 6 में जाने में इनको काफ़ी लंबा टाइम लगेगा और लेवल 6 के आगे जो है इनका कोई प्रमोशन नहीं है अगर ये कोई एग्जाम क्लियर यहाँ पे नहीं करते। तो लास्ट जो प्रमोशन है 4200 ग्रेड है आपका।
टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड का। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक बात गौर करने वाली है कि आप जैसे कि किसी भी टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के अंदर लगोगे तो आपका हर दो साल प्रमोशन हो जाएगा। आप टेक्नीशियन ग्रेड सेकंड में चौबीस सौ ग्रेड में आ जाओगे लेवल फोर में, उसके बाद में दो तीन साल में आपका जो यहाँ पे लेवल फाइव के अंदर आप पहुँच जाओगे अट्ठाईस सौ ग्रेड में। यानी शुरू के जो प्रमोशन आपके हर दो, दो तीन दो तीन साल में हो जाएंगे। उसके बाद में अट्ठाईस सौ से बयालीस सौ में जाने में आपको थोड़ा टाइम लगेगा और बयालीस सौ से ऊपर जो है आपके यहाँ पे कोई प्रमोशन नहीं है। बयालीस सौ के ऊपर अगर आपको जाना है तो फिर आप जेई वगैरह के लिए एग्जाम कंप्लीट करना होगा, उसके बाद में आप जो है प्रमोशन होकर आप एस एस सी वगैरह तक जा सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको डिपार्टमेंटल एग्जाम वगैरह आपको देना पड़ेगा। अगर बिना एग्जाम दिए जो आप यहाँ पे बयालीस सौ ग्रेड आपका लास्ट यहाँ पे रहता है। तो ये जो है बात हो गई यहाँ पे प्रमोशन की, एक चीज़ यहाँ पे क्लियर हो जाती है इन भाई की सैलरी slip से। और इंक्रीमेंट डेट जो है एक एक दो हज़ार पच्चीस यानी एक जनवरी को इनका इंक्रीमेंट लगता है। और इधर जो है इनकी बैंकिंग डिटेल है सारी कुछ, है ना, बैंकिंग डिटेल है। तो यहाँ से आपको एक चीज़ क्लियर हो जाती है। प्रमोशन के बारे में मैंने आपको बता दिया कितना अच्छा खासा यहाँ पे प्रमोशन रहता है आपके टेक्नीशियन के अंदर, हर दो तीन साल में आपको प्रमोशन मिलते रहते हैं। इसके बाद लीव बैलेंस है एक चार दो हज़ार चौबीस तक जो है एल ए पी इनके पास में एक सौ इक्यानवे है और एल एच ए पी जो है एक सौ तीस है। अब देखिए दोस्तों, कई सारे दोस्त ऐसे कहेंगे कि सर इतनी सी कम सर्विस में पाँच आपके छः सात साल के अंदर इनके पास एक सौ इक्यानवे ये एल ए पी लेते ही नहीं क्या। तो बिल्कुल दोस्तों, ये एल ए पी उनको बहुत कम ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि जहाँ इनकी पोस्टिंग है, इनकी जो रहते हैं, जिस शहर में ये रहते हैं, जिस शहर में इनका घर है, उसी शहर में इनकी ड्यूटी है। तो इनको जो सी एल वगैरह या फिर जो है सी ओ वगैरह होते हैं उनसे इनका काम चल जाता है। एल ए पी वगैरह बहुत ही कम ही भाई लोग लेता है, इसलिए इसके पास में काफ़ी सारी अच्छी खासी छुट्टियाँ जुड़ी हुई है। और तीस दिन की छुट्टी है अप्रैल की और तीस दिन की ड्यूटी हो गई और विदाउट पे रहे नहीं है। अब देखिए पेमेंट की बात करते हैं, अड़सठ हज़ार तीन सौ चौबीस रुपये इनकी सैलरी बनी है, अच्छी खासी सैलरी है, लेवल फाइव के अंदर है, एक ही इंक्रीमेंट लगा है। आप जो है जो तैयारी कर रहे हैं टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट की, तो आप इससे आइडिया लगा सकते हैं कि आपकी जो सैलरी है वो साठ सत्तर हज़ार के करीब आपकी इनिशियल सैलरी यहाँ पे रहने वाली है आफ्टर ट्रेनिंग। अब देखिए इनके पास में कौन कौन से भत्ते इस बार मिले हैं। बेसिक पेमेंट इनका तीस हज़ार सौ है, D N S allowance fifty percent हो गया पंद्रह हज़ार पचास, एरियर तीन महीने का जनवरी फरवरी मार्च का इनको मिल गया है, डी ए का बारह सौ चार बारह सौ चार करके। उसके बाद में हाउस रेंट अलाउंस अभी तक नौ परसेंट ही मिल रहा है, तो वो मिला इनको, और जल्दी जो आपको दस परसेंट मिलना स्टार्ट स्टार्ट हो जाएगा, दस बीस तीस, और जब भी इसका मेमोरेंडम जारी करेगा railway, सारे भत्तों में यहाँ पे बढ़ोतरी होनी अभी बाकी है, तो सैलरी और अच्छी खासी यहाँ पे होने वाली है। ट्रांसपोर्ट अलाउंस आपका जो अठारह सौ प्लस डी ए सत्ताईस सौ मिलता है, और ट्रांसपोर्ट अलाउंस का ही जो ये बहत्तर बहत्तर रुपये जनवरी फरवरी मार्च का आपका एरियर है, क्योंकि दोस्तों ये अट्ठारह सौ पर जो है अट्ठारह सौ प्लस डी ए लगता है, और ये जो है अठारह सौ प्लस डी ए नहीं अठारह सौ और पचास परसेंट डी ए नहीं नौ सौ यानी सत्ताईस सौ रुपये आपका ये हो गया। पहले छियालीस सौ के हिसाब छियालीस परसेंट के हिसाब से मिलता था, तो बहत्तर रुपये का डिफरेंस आया चार परसेंट में, अठारह सौ का चार परसेंट बेहतर हो गया, तो इसलिए जनवरी फरवरी मार्च का इनको बेहतर बेहतर करके एरियर भी यहाँ पे दिया गया है इनका ट्रांसपोर्ट अलाउंस का। तो ये जो है डी ए और टी पी यहाँ पे इस बार मिला है। चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस है, हॉस्टल सब्सिडी है, इनको लेकर railway ने लेटर जारी कर दिया है, तो वो आपको बढ़ी हुई रेट से मिलेंगे जो भी एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से। बाकी जो सारे भत्ते हैं टी ए वगैरह उनका जल्दी अनाउंसमेंट यहाँ पे होगा। देखिए नेशनल हॉलीडे वगैरह एन एच की भी यहाँ पे रेट बढ़ेगी, लेकिन अभी जो इनको पुराने रेट से चार सतहत्तर रुपये इनको मिला है।
लेवल फाइव वालों को और लेवल सिक्स से ऊपर वालों को, लेवल सिक्स से एट वालों को छः सौ तीस रुपये मिलते हैं। उससे ऊपर जैसे जैसे लेवल बढ़ेंगे वैसे वैसे एन एच की जो है यहाँ पे बढ़ते जाते हैं। एन एच जो है आपको साल में बारह मिलते हैं, यानी बारह त्योहारों की जो छुट्टियाँ रहती है अलग अलग त्योहारों की, उन दिन अगर आप ड्यूटी करते हो तो आपको नेशनल हॉलीडे अलाउंस यहाँ पे दिया जाता है, अन्यथा आपकी उस दिन की एन एच लग जाता है नेशनल हॉलीडे अगर आप उस दिन छुट्टी लेते हो तो। अब देखिए ट्रैवलिंग अलाउंस जो है इनका सात हज़ार चार सौ रुपये ये एक महीने का होगा, और एक एक ट्रेवलिंग अलाउंस जो है ये चार हज़ार छः सौ पचास रुपये, ये नहीं कोई बकाया होगा ट्रेवलिंग अलाउंस का, वो भी इनको एरियर आया है। और ये कंटेनर अलाउंस जो होता है इनको साइट पे आने जाने का जो मिलता है पेट्रोल वगैरह का, या कह सकते हैं खर्चा जो भी है, कंटेनर कंटेनर अलाउंस जो भी मिलता है। तो ये जो सात सौ अड़सठ रुपये हैं ये इस टी ए के साथ में होगा और ये जो है इस टी ए के साथ में होगा। तो ये जो है एरियर है ये हर महीने नहीं आएगा, और इसमें जो है आपका DA का जैसे एरियर आया ये भी हर महीने नहीं आएगा। लेकिन हर महीने अगर अपन छः सात आठ हज़ार रुपये ऊपर के कार्ड भी लेते हैं तो साठ हज़ार प्लस जो है इनकी ग्रोस आराम से यहाँ पे बन जाती है। और DA जैसे जो एच आर ए वगैरह बढ़ना है, टी ए वगैरह बढ़ना है, तो वो सब बढ़ जाएंगे, तो उनको जो पैंसठ हज़ार के करीब जो है इनकी आराम से सैलरी यहाँ पे बन जाती है। तो ये एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि जो टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट के अंदर अट्ठाईस सौ ग्रेड लेवल फाइव के अंदर जो लगेंगे भाई लोग, उनकी जो सैलरी रहेगी वो साठ से सत्तर हज़ार के आसपास आराम से रहेगी, क्योंकि एक दो साल आपकी जो है यहाँ पे ज्वाइनिंग वगैरह होने में लगेंगे, तो उसके बाद में जब आपकी पोस्टिंग होगी तो यहाँ पे DA वगैरह और काफ़ी बढ़ चुका होगा, कई सारे भत्ते बढ़ चुके होंगे, तो आपकी जो सैलरी है पैंसठ से सत्तर हज़ार रुपये तक आराम से पहुँच जाएगी। अब मैं बात करूँ यहाँ पे इनकी कटौतियों की, तो रिकवरी में अंदर जो है इनके पास में एन पी एस के कटा है और ये यूनियन वगैरह है इनके कटे हैं, कर्मचारी कल्याण कोष के, ऐसे करके पाँच हज़ार एक सौ छप्पन रुपये टोटल कटौती हुई है और तिरसठ हज़ार एक सौ अड़सठ रुपये टोटल जो इनका नेट पेमेंट यहाँ पे बना है। एक तरह से बहुत अच्छी खासी सैलरी आप इसको कह सकते हैं, कम नहीं होते साठ पैंसठ हज़ार रुपये। इसके बाद में मैं बात करूँ टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड वालों की, तो देखिए टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड का जो आपकी टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड जो होता है आपका लेवल थ्री की पोस्ट है, इक्कीस हज़ार सात सौ आपका जो है बेसिक रहता है। ट्रेनिंग में आपको बेसिक प्लस DA मिलता है। अभी जैसे कि कोई टेक्निकल ग्रेड थर्ड के अंदर ज्वाइन करता है तो बेसिक इसका फिफ्टी परसेंट निकाल लीजिए और एक दो साल बाद में आप ज्वाइन करोगे तो DA वहाँ पे और बढ़ चुका होगा। तो ऐसे करके अगर मैं बात करूँ तो पैंतीस हज़ार के आसपास जो आपको ट्रेनिंग में सैलरी मिलेगी। इसके बाद में कई सारे भत्ते हैं, एच आर ए, टी ए वगैरह, टी पी वगैरह हैं और कंटेंट कंटेंट अलाउंस वगैरह हैं और भी इंसेंटिव जो जिनको मिलेगा, नाइट ड्यूटी अलाउंस है, इन सारे भत्तों भत्तों को मिला के आपकी जो सैलरी है आराम से चालीस से पैंतालीस हज़ार के करीब आराम से बन जाएगी टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड वालों की। प्रमोशन इसमें अच्छे खासे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया है। इस भाई का जो प्रमोशन हुआ था, ज्वाइनिंग इसकी दो हज़ार अठारह की है और दो हज़ार चौबीस तक जो है इनके दो हज़ार तेईस तक ही एक साल पहले इनके जो है दो प्रमोशन हो चुके हैं, लेवल फोर में और लेवल फाइव में। तो अभी लेवल फाइव में कार्यरत है, एक इंक्रीमेंट इन्होंने ले लिया है। तो ये थी दोस्तों आपके technician grade first S N T department के अंदर सिग्नल डिपार्टमेंट की, जिसकी वैकेंसी इस बार आई है। तो आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी। वीडियो आपको अच्छा लगा वीडियो को like कीजिए, दोस्तों के साथ में share जरूर करें। किसी भी टाइप का कोई डाउट हो तो comment करके पूछ सकते हैं। Thank you.